हेलो दोस्तों, spaclasses1 में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। आप देख रहे हैं अपने चैनल को। चैनल देखने के लिए धन्यवाद। हम मैथ को बता रहे हैं और मैथ के विविध प्रश्न हैं जो आपकी आगामी परीक्षा के लिए अति उपयोगी हैं। वीडियो को देखिए, अंत तक देखेंगे तो तमाम तरीके के प्रश्नों का संग्रह करके हल किया गया है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। देखिए क्वेश्चन है, तीन घंटा चालीस मिनट को एक लड़का तीन घंटा पैंतालीस दशमलव पाँच मिनट बताया, तो गलती का प्रतिशत क्या है? यानी तीन घंटा चालीस मिनट हो रहा है, उसने तीन घंटा पैंतालीस दशमलव पाँच मिनट बता दिया, तो कितना अधिक बताया, उसकी गलती का प्रतिशत क्या है? तो तीन घंटा है, एक घंटे में साठ मिनट होता है, सबको मिनट में चेंज कर लीजिए, और ये चालीस मिनट जोड़ेंगे, तीन छक अट्ठारह, एक सौ अस्सी हो गया, एक सौ अस्सी और चालीस दो सौ बीस, यह दो सौ बीस मिनट हो गया। अब उसने बताया कितना, ये तो रियल टाइम था, तो तीन गुणे साठ प्लस पैंतालीस दशमलव पाँच, तीन में साठ से गुणा करेंगे एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी में पैंतालीस जोड़ेंगे तो दो सौ बाईस, दो सौ पच्चीस दशमलव पाँच ये मिनट हो गया। अब उसने गलती कितना किया है, तो देखिए दो सौ पच्चीस माइनस दो सौ बीस घटा देंगे तो ये दशमलव पाँच आ जाएगा। इतना इतना मिनट की वह गलती किया है, तो इसको हमें प्रतिशत में बदलना है। तो प्रतिशत में हम कैसे बदलेंगे, तो यहाँ पाँच दशमलव पाँच की गलती 220 मिनट में पढ़ा है, तो 100 में कितना पढ़ेगा, तो ये इस जीरो को इस जीरो से काट देंगे। अब यहाँ पर ये दशमलव है, यहाँ दस है, तो दोनों का गुणा करेंगे तो पचपन दशमलव हो जाएगा। अब पचपन दशमलव जीरो हो जाएगा, बटे बाईस बचा हुआ है, तो ग्यारह से काट दीजिए, ग्यारह पचे पचपन हो गया, और ग्यारह दूनी बाईस, यानी पाँच बटा दो। पाँच बटा दो कोई उत्तर हमारा नहीं है, इसको अगर भाग दे के काटेंगे दो दशमलव पाँच प्रतिशत होगा, तो दो दशमलव पाँच प्रतिशत विकल्प नंबर दो में दिया हुआ है। उसने गलती कितना पढ़ने में किया है, दो दशमलव पाँच प्रतिशत की गलती किया है जो पढ़ा है। अब देखिए अगला क्वेश्चन, देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ लिखा हुआ है, ए का वेतन बी के वेतन से पचास प्रतिशत अधिक है, जो कोई ए नाम का है और बी नाम का है, तो ए का वेतन बी के वेतन से पचास प्रतिशत अधिक है, तो बी का वेतन मान लीजिए सौ रुपया है, ए का वेतन पचास प्रतिशत अधिक है तो एक सौ पचास हो गया।
तो बी का वेतन ए के वेतन से कितना प्रतिशत कम है? अब देखिए बी का वेतन ए के वेतन से कितना प्रतिशत कम है, तो इसका एक अंतराल होता है, तो अंतराल निकाल लेंगे तो ये पचास हो जाएगा। तो पचास बटे यानी एक सौ पचास गुणे सौ, बी का पूछा है तो बी वाला इनका अंतर ऊपर करेंगे, बी का पूछा है तो ए वाले से हल करेंगे। जब बी वाला पूछेगा तो ए से हल करेंगे, ए वाला पूछेगा तो बी से हल करेंगे। अब पचास बटे एक सौ पचास गुणे सौ, जीरो को जीरो से काट दिया, पाँच से काट दीजिए तीन आ गया, तो सौ में तीन से भाग देंगे तो तैंतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत होगा। ये तो बेसिक था। अब देखिए ट्रिक पर कैसे लगेगा। ट्रिक वाले पर, ट्रिक वाले पर एक सूत्र है, सूत्र है यक्स गुणे सौ बटे यक्स प्लस माइनस सौ। यह ट्रिक याद कर लीजिए। यह यक्स माइनस प्लस लगा हुआ है, अगर वृद्धि हो रही है तो प्लस है, अधिक है, यहीं ऊपर मिला लीजिए। ऊपर अगर मिलाएंगे यहाँ अधिक लिखा है तो प्लस होगा, अगर यहाँ कम लिखेगा तो माइनस होगा। तो देखिए हमें लगाना है इसको, तो यक्स हमारा पचास प्रतिशत है बटे सौ है, सौ अधिक है तो प्लस हो जाएगा, गुणे सौ है, गुणे सौ है। अब देखिए पचास बटे एक सौ पचास गुणे सौ, पचास से काटेंगे तीन बार जाएगी, सौ बटे तीन है तो सौ बटे तीन में अगर तीन से भाग देंगे तैंतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत होगा। ये विकल्प नंबर देखिए तीन में सही है। इस तरीके से प्रश्न को आसानी से हल कर सकते हैं। देखिए अगला प्रश्न क्या कहता है। देखिए क्वेश्चन अगला है, तीन क्रमागत यानी तीन क्रमागत संख्या का योग अट्ठारह है तो अगली तीन क्रमागत संख्या का योग क्या होगा। जैसे तीन क्रमागत संख्याएं हैं, तीन क्रम से हैं, तो तीन क्रमागत संख्या का योग अट्ठारह है, तो अब इनका मान अगर निकालेंगे तीन से काट देंगे तो ये मध्य वाली संख्या निकलेगी, यहाँ यक्स प्लस एक, यक्स प्लस दो और यक्स, तीनों को अगर जोड़ेंगे तो इनका मान अट्ठारह होना चाहिए। तो देखिए तीन यक्स हो गया, तीन यक्स है, तो इस तरीके से जोड़ के निकाल सकते हैं, तो मध्य वाली संख्या ज्ञात होगी। तो तीन यक्स बराबर अट्ठारह है, तो यक्स बराबर हम ज्ञात कर लेंगे।
तो तीन संख्याएँ हैं, मध्य वाली संख्या निकलेगी तो ज्ञात कर लेंगे छः आ गया। तो मध्य वाली संख्या छः आ गई हमारी, तो छः है तो एक पाँच है और उसके बाद वाली सात है, तीनों का योग अट्ठारह है। तब पूछा अगली तीन क्रमागत संख्याएँ, तो अगली तीन क्रमागत संख्याएँ, तो ये सात है, सात के बाद अगली तीन क्रमागत संख्याएँ हैं, आठ है, नौ है, दस है। तो अगली तीन क्रमागत संख्याओं का योग क्या होगा, तो इनको जोड़ेंगे, दस नौ उन्नीस आठ, उन्नीस आठ सत्ताईस हो गया। और इस तरीके से अगर न ज्ञात कर पाए, तीन संख्याएं हैं, नौ गुणे तीन कर दीजिए, नौ त्रिक सत्ताईस हो जाएगा। आपका आंसर इस तरीके से भी निकल सकता है। मध्य वाली संख्या तीन पूछा है संख्या, तो मध्य वाली संख्या में जो मध्य वाली संख्या, मध्य वाली संख्या हम तीन से गुणा कर दीजिए, सत्ताईस आ जाएगा। चूँकि यहाँ तीन क्रमागत संख्याएं थी, तीन क्रमागत संख्याओं का योग अट्ठारह था, तो तीन से भाग दिया गया तो मध्य वाली संख्या ज्ञात हुई। उसी तरीके से जब ये तीन संख्याएं हैं तो तीन संख्याओं में मध्य वाली संख्या हम तीन से गुणा कर देंगे, सत्ताईस हो जाएगा। तो आपका उत्तर सत्ताईस ज्ञात हो गया। विकल्प नंबर तीन में सत्ताईस दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन यहाँ दिया हुआ छः, छः की पावर दस गुणे सात की पावर दस गुणे दस की पावर दस में अभाज्य गुणनखंड की संख्या। ऐसे गुणनखंड खोजिए जिनकी संख्या जो किसी से ना एक और अपने के अलावा किसी से ना कटते हों, तो ऐसे गुणनखंड को खोजना है। तो छः के गुणनखंड करेंगे, दो गुणे तीन होगा और सात अभाज्य संख्या खुद नहीं होगा। दस का गुणनखंड पाँच गुणे दो होगा, अभाज्य गुणनखंड पूछ रहा है, तो छः में दो से गुणा किया दस की पा, दो की पावर दस हो गई, फिर इसका गुणनखंड तीन है, तीन की पावर दस हो गई, गुणे सात है, सात की पावर दस हो गई, सबकी पावर दस ही है, पाँच है, पाँच की पावर दस हो गई, गुणे दो की पावर दस हो गई। तो इसमें अभाज्य गुणनखंडों की संख्या, तो पावर को जोड़ा जाता है, पावर कितनी है, दस है, इनकी दो की पावर है, तीन की पावर दस है, सात की पावर दस है, पाँच की पावर दस है और दो की पावर दस है। तीनों को अगर हम जोड़ देंगे तो ये हमारा उत्तर पचास प्राप्त हो जाएगा। इस तरीके से अभाज्य गुणनखंडों की संख्या कितनी है, पचास है। पचास अभाज्य गुणनखंड ज्ञात हैं। तो तीसरा विकल्प है पचास गुणनखंड वाला, तीसरा सही है। इस तरीके से प्रश्न को आसानी से लगा सकते हैं। वीडियो यहीं समाप्त होती है। अगर अच्छी लगी है तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। एक लाइक और सब्सक्राइब से आपके पैसे नहीं कटते हैं। दान के रूप में लाइक भी देते रहिए और सब्सक्राइब भी देते रहिए। हम लाइक और सब्सक्राइब की आशा करते हैं, क्योंकि वीडियो आपके हित के लिए जारी कर रहे हैं, इसलिए हम आपसे लाइक और सब्सक्राइब की उम्मीद भी करता, करते हैं। धन्यवाद।